नमस्कार दोस्तों, बाबा आयुर्वेदा में आप सभी का स्वागत है। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंद्रजौ के बारे में, जो कि भारतवर्ष की एक अत्यंत प्रसिद्ध वनस्पति है। इसे Kude ka jhaad और Kutaj बीज के नाम से भी जाना जाता है। इसके झाड़ 10 फीट तक ऊंचे होते हैं। इसकी छाल आधा इंच तक मोटी तथा भूरे रंग की होती है। इसकी शाखाओं पर 4 से 8 इंच तक लंबे और 3-4 इंच चौड़े पत्ते आमने सामने लगते हैं। इसके फूल गुच्छेदार और सफ़ेद रंग के होते हैं। इसकी फलियां 1 से 2 फीट लंबी, पाव इंच मोटी और दो दो एक साथ जुड़ी हुई होती है। ये फलियां कच्ची, हरी और पकने पर भूरी रंग की हो जाती है। इनके भीतर के बीज जो इंद्रजौ के नाम से मशहूर है, कच्ची हालत में हरे और पक्की हालत में गेहूं के रंग के होते हैं। इंद्रजौ का वृक्ष दो प्रकार का होता है, एक सफेद और दूसरा काला। सफेद इंद्रजौ के बीज मीठे इंद्रजौ के नाम से और काले इंद्रजौ के बीज कड़वे इंद्रजौ के नाम से मशहूर है। बात करें इनके गुण दोष और प्रभाव के बारे में, इंद्रजौ की छाल और इसके बीज अर्थात इंद्रजौ बहुत प्राचीन समय से इस देश में औषधि के रूप में प्रयोग होते हैं। इसकी छाल कड़वी, शुष्क, गर्म, कसेली और कृमिनाशक होती है। अतिसार, रक्तातिसार, पित्तातिसार, आमातिसार इत्यादि रोगों पर यह वनस्पति बहुत ही उत्तम कार्य करती है। मरोड़ी के दस्तों में जबकि भयंकर रीति से दस्तों में खून गिरता है, उस समय इंद्रजौ की छाल आशीर्वाद की तरह काम करती है। चाहे जैसा खूनी अतिसार हो और चाहे जैसी मरोड़ी आती हो, उसको भी यह औषधि मिटा देती है। आयुर्वेद के अंदर रक्तातिसार में इंद्रजौ की छाल की बराबरी करने वाली दूसरी कोई औषधि नहीं है। यह एलोपैथी की प्रसिद्ध दवा इपिकोना का मुकाबला करती है। बवासीर और रक्तपित्त के रोगों में भी यह औषधि बड़ा लाभ पहुंचाती है। इससे बवासीर के अंदर पड़ने वाला खून बंद हो जाता है, शरीर में ताकत आती है, चेहरे का पीलापन मिटता है और आंखों में जीवन आता है। मलेरिया, ज्वर, इकतरा तथा मियादी बुखारों में भी यह औषधि बड़ा काम करती है। जिस समय अकेली क्विनाइन किसी बुखार को तोड़ने में नाकामयाब होती है, उस समय क्विनाइन के साथ इंद्रजौ की छाल का सत्व मिलाकर देने से आश्चर्यजनक लाभ होता है।
इसकी छाल का स्वरस शहद के साथ लेने से प्रमेह और पीलिया में लाभ होता है। लोह भस्म के साथ इसके चूर्ण का सेवन करने से प्रदर में बहुत लाभ होता है। इसके बीज अर्थात इंद्रजौ ग्राही और शीतल है। बालकों के अतिसार, रक्तातिसार और आंतों की व्याधियों में जब गुदा द्वार से खून गिरता है और साथ में बुखार भी रहता है, तब यह औषधि छाछ के साथ देने से बड़ा लाभ पहुंचाती है। दूसरी ग्राही औषधियों में जहां केवल स्तंभन का गुण रहता है, वहां इंद्रजौ की छाल और इंद्रजौ में स्तंभन के साथ पाचन का भी गुण रहता है। इससे जहां यह एक तरफ दस्तों को बंद करती है, वहीं दूसरी ओर आम का पाचन भी करती है। इन्हीं दिव्य गुणों के कारण चिरकाल से यह औषधि आयुर्वेद की प्रिय पात्र रहती आई है। इन सभी के अलावा हिंदू धर्म के अंदर होने वाले यज्ञ के अंदर यह औषधि मुख्य सामग्री की तरह इस्तेमाल की जाती है। लगभग लगभग हर यज्ञ के अंदर इस औषधि का इस्तेमाल किया जाता है। इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह औषधि कितनी प्रभावशाली है और कितने पुराने समय से इस्तेमाल होती आ रही है। दोस्तों, ये थी आज की मेरी इंद्रजौ के बारे में छोटी सी जानकारी। जल्दी इसकी संपूर्ण जानकारी के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा। और इस इंद्रजौ के पेड़ को हमारे यहाँ की भाषा में Kude ka jhaad कहते हैं। आपकी भाषा में किस नाम से जानते हैं और आप इसके बारे में क्या जानकारी रखते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें, ताकि आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ और निरोगी रहे।